हलो फ्रेंड वेल्कम बैक टो मैं चिछेनल मेरा चेटन पसंद आए लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें सामने संसेट का व्यू है बहुत ही सुन्दर लग रहा है नहीं कौन सा चितरकार है इतने सुन्दर व्यू बनाए है कि बस देखते रहो देखते रहो इसे उतार करके अपने पास में रख लें, कितना सुन्दर लगता है, एक कोई फॉल होना ऐसा दिख रहा है, एक तम से ओरेंज कलर होता जा रहा है, इसका कलर भी चेंज होता जाता है, और दीरे दीरे ये नीचे की तरफ जुखता जाता है, ऐसा लगता है, जैसे धरती से मिल के लिए बेकरार हो जो हमें और छिडिया भी अपने घर को लोटने लगी है कि इसको धरते से मिलन के इतने बेकरार होती है कि देखते ही देखते कुछ ही मिंटों में हमारे साफने से कायब हो जाता है कि देखिए हवाव चल रही है और ठंड भी लग रही हलकी हलकी से सर्दी के मुसम में दीन जल्दी अस्त हो जाते हैं करीब साड़े पांच बज़े जो भाई अपनी फेमेली को टाइम नहीं देते हैं या किसी कारण से नहीं दे पाते हैं इस वक्त चाय बना करके अपने फेमिली के साथ बेठ जाए और इस व्यू का एंजोय करें फेमिली बहुत खुज हो जाएगी हवा की सरसरा हट और इस नजारे को देखते ही बनता है आप सामने से देखते हैं तो बस आपका मन करता है कि देखते ही जाएं अशैपीय बहुत खुजड़ा है मैं कहीं गई नहीं हूँ है अपने गर के आंगन में घड़ी हूँ उ इतना सुनदर मेरे घर के सामने से इतना संदर व्यू दिखता है संसेट का और गर की बैक सैड सीमुझे संराइस तो μεी देलीः देखते हूं और बहुत ही सुन्दर लगता है थेए बहुत ही बिलैं हुता जा रहा है तो तो फोड दिख रहा है कुछ ही पलोह में ये गयब को होने वाल depressed थोड़ा सा है मामूली सा नजर आ रहा है अब तो बिल्कुल गायव हो चुका है लकीर के सकते हैं लकीर सी दिख रही है उसकी देखिए अंदर तक जा चुका है पूरा बहुत कम नजर आ रहा है बहुत कम हलका सा डॉट नजर आ रहा है कुछ भी नहीं देख रहा है और यह देरे देरे गायव हो चुका है और यह आसमान देखिए बिल्कुल क्लीन है देखा आपने तो इस पेसली भायों के लिए बोल रही हूं इस तरह के सीन अपने घर से देखिए और अपनी फैमिली मे अखासकर अपनी वाइफ को आप दिखाएए और चुछ स्नेक्स और चाय लेकर बैठ जाएए और देखिएगा आपकी वाइफ दुगुने जोस के साथ आपकी फैमिली को संबालेगी आपको कहीं पर भी ले जाने की जरुत नहीं इतना ही कापी है थैंक फॉर वाचिंग